Hello everyone, very good morning to all of you. मैं Dr.Bijesh Ranjan आप लोग का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल KBC WIN पे। दोस्तों 25 मार्च है, Kon Honaar Crorepati का जीके टेस्ट संपन्न हुआ है थोड़ी 11 बजे। बहुत लोगों ने अच्छी तरह से टेस्ट दिया है, काफ़ी अच्छा गया है। वीडियो भी कुछ लोगों ने अपलोड कर लिया अभी तक। कुछ लोगों के साथ प्रॉब्लम आई है, टेक्निकल ग्लिच हुआ है, उनको ओटीपी नहीं आया, या तो ओटीपी नहीं आया या आगे नहीं बढ़ा उनका स्क्रीन। तो दोस्तों ऐसे बहुत कम लोगों के साथ हुआ है, काफ़ी कम लोगों ने रिपोर्ट किया है। आप अपना इशू kbcmarathi@setindia.com इस तरह का कुछ ईमेल आईडी आप चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में है ईमेल आईडी लिखा हुआ KBC Marathi का, वहाँ अपना इशू आप भेज सकते हैं कि मैं आपके साथ क्या-क्या हुआ है। ट्वीट भी कर सकते हैं उनके ऑफिशियल Twitter पे, जिससे कि आपकी आवाज़ उन तक पहुंच सके। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज Kon Honaar Crorepati में जो 20 क्वेश्चन पूछे गए हैं वो कौन-कौन से क्वेश्चन हैं और उसके करेक्ट आंसर क्या हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ये आपको क्वेश्चन 2 दिख रहा होगा, क्वेश्चन 1 मैं बाद में ले लूँगा, आ गया है मेरे पास, वो भी ले लूँगा। दूसरा क्वेश्चन है, which Indian city is known as the tiger capital of India. तो दोस्तों इसका सही आंसर है नागपुर। नागपुर को tiger cap-, tiger capital of India भी बोलते हैं। और साथ में पहला क्वेश्चन ले लेता हूँ, मैंने लिखा हुआ है। हाँ, पहला क्वेश्चन था, पंडित भीमसेन जोशी किस संगीत घराना से संबंध रखते थे? ऑप्शन नहीं है मेरे पास उनका। इसका सही आंसर किराना होगा। ऑप्शन किराना घराने से संबंध रखते थे। ये क्वेश्चन केबीसी में पूछा गया था, पंडित भीमसेन का किराना घराना था। क्वेश्चन नंबर 1 ये था, पंडित भीमसेन जोशी किस घराने से संबंध रखते थे? तो उनका पहला, अ, ये पहले क्वेश्चन का आंसर किराना होगा। और सेकंड क्वेश्चन आप यहाँ देख रहे हैं, इसका सही आंसर नागपुर होगा। Tiger capital of India Nagpur को बोलते हैं। चलिए अब तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, which Indian state hosted the 2023 FIH hockey world cup. तो ये ओडिशा में हुआ था, ये बिल्कुल सही आंसर है ओडिशा। चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं, which of these districts of Maharashtra has a sea coast. तो इसके लिए आपको मैंने पहले भी बोला था कि महाराष्ट्र का मैप आपको याद रहना चाहिए। तो ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, वाशिम, अकोला, नांदेड़ और पालघर में सही आंसर पालघर होगा। पालघर समुद्र के किनारे है। चौथे क्वेश्चन का सही आंसर पालघर। चार क्वेश्चन सही सही हो गए। पांचवा question, commonly espresso is a type of which of this drinks. तो एस्प्रेसो जो है कॉफ़ी का एक टाइप है, कॉफ़ी का एक टाइप है, तो कॉफ़ी इसका सही आंसर होगा पांचवें क्वेश्चन का। छठा question, Which of these months come after Chait? देखिए हिंदी महीने से संबंधित पिछले साल भी क्वेश्चन आया था, इस बार भी आया है। चैत के बाद वैशाख आता है, तो हम इसका सही आंसर वैशाख या सही लगाया हुआ है जिन्होंने किया है, वैशाख सही आंसर है छठे क्वेश्चन का। सातवां क्वेश्चन है, Who was the highest wicket taker in the 2023 Border Gavaskar Trophy? तो जैसे आप लोग को पता होगा इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच अभी टेस्ट मैच चल रहा था जिसको बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी बोलते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा जो विकेट लिए हैं, 22 विकेट लिए गए हैं नाथन लॉयन के द्वारा, जो ऑस्ट्रेलिया के हैं। सही आंसर इसमें नाथन लॉयन होगा, ऑप्शन सी। आठवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। B R Bhagwat created which of the following characters? इसका सही आंसर होगा option B Faster Fene. Faster Fene सही आंसर है क्वेश्चन नंबर आठ का। नौवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which of these festivals is also known as Bendur in Maharashtra? तो बेंदूर जो फेस्टिवल है महाराष्ट्र का, छत्तीसगढ़ में उसको बेल पोला बोला जाता है, बेल पोला। तो ऑप्शन सी सही आंसर है नौवें क्वेश्चन का। आगे चलते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर। In March 2023, which country offered the Chittagong और Sylhet ports for use to India? तो ये बांग्लादेश में है, आंसर इसका बांग्लादेश होगा। इसमें इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, ये रिसेंट की बात है। ये चटगांव सी पोर्ट है और सिलहट जो है वो एयरपोर्ट है। ये दोनों बनाया गया है चाइना के द्वारा और बांग्लादेश ने क्या किया है, इंडिया को यूज करने के लिए दे दिया है ना। इंटरेस्टिंग बात। चलिए इसके बारे में डिटेल पढ़िएगा और भी इंटरेस्टिंग है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, यानी दसवें क्वेश्चन का सही आंसर बांग्लादेश है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, Which of these cities is located in the Khandesh region of Maharashtra? तो खानदेश बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, खानदेश से संबंधित पहले भी पूछे गए हैं इससे संबंधित क्वेश्चन। तो यहाँ इसका आंसर होगा ऑप्शन डी नंदुरबार। हो सकता है आपका ऑप्शन कहीं आ, और आ रहा हो, आंसर नंदुरबार है, ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन है बारहवां question, Pratisthana is the former name of which town in Maharashtra that is famous for the manufacture of saris? तो प्रतिष्ठाना किस महाराष्ट्र के किस टाउन का फॉर्मर नेम है, पहले का नाम है, पूर्व नाम है, जो फेम, फेमस है साड़ी के लिए। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी पैठान। पैठान सही आंसर है क्वेश्चन नंबर बारह का। अगले क्वेश्चन को चलते हैं, तेरहवां क्वेश्चन है, Which of these is a conversation bot developed by OpenAI that can do tasks like answering questions, writing poems, coding and so on. बच्चों के लिए चांदी हो गई है चैट जीपीटी के आने की वजह से। तो इसका सही आंसर होगा चैट जीपीटी। इसी को कम्पीट करने लिए गूगल ने क्या बनाया? बार्ड बनाया है। चौदहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। In which district is the Maharashtra Cricket Association stadium located? Stadium पूछा जा रहा है, आंसर होगा पुणे। पुणे करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है, which of these animals is found only on the continent of Africa? तो राइनोसोरस इंडिया में भी पाए जाते हैं, एलिफेंट भी पाए जाते हैं, लायन भी है, जेब्रा इकलौता एनिमल है जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। तो पंद्रहवें क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही आंसर होगा। सोलहवां क्वेश्चन है, the G twenty is a group that comprises nineteen countries and which organisation. इस क्वेश्चन को मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। जी ट्वेंटी जो ग्रुप है इसमें नाइनटीन कंट्रीज है और जो बीसवां मेंबर है वो यूरोपियन यूनियन है, यानी पूरा यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन में भी सारा यूरोप नहीं है, ये यूरोपियन यूनियन बीसवां मेंबर है जी ट्वेंटी का, नाइनटीन कंट्रीज है और एक यूरोपियन यूनियन है। सोलहवें क्वेश्चन का सही answer option D European Union होगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, which of this team does not play in the women's Premier League 2023? तो आप लोग को पता है अब वुमेन प्रीमियर लीग भी शुरू हो गया है और इसमें रॉयल चैलेंजर की टीम है, दिल्ली कैपिटल्स की भी टीम है, मुंबई इंडियंस की भी टीम है, गुजरात लायंस की टीम नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा गुजरात लायंस। अठारहवें क्वेश्चन की चलते हैं। एटीन्थ क्वेश्चन है, who among these succeeded Balaji Vishwanath as the Peshwa? तो बालाजी विश्वनाथ जो थे ये ए, ए, मतलब जो बाजीराव फर्स्ट थे उनके पिताजी थे और उन इनके मृत्यु के बाद बाजीराव प्रथम ही पेशवा बने थे। उसके बाद इस सारे ऑप्शन में उसके बाद माधवराव, उसके बाद नारायण राव, उसके बाद रघुनाथ राव। तो यहाँ सही आंसर होगा बाजीराव। बाजीराव पेशवा प्रथम जो थे बालाजी विश्वनाथ के बेटे थे, बड़े बेटे। और दूसरा बेटा भी था जो फिर मूवी में दिखाया गया था उनको, अप्पा या कुछ नाम था। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, the Koyna is a tributary of which of these rivers? इसको भी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, कृष्णा रिवर का ट्रिब्यूटरी है। कौन? कोयना रिवर, जिसको लाइफ लाइन ऑफ भी महाराष्ट्र बोलते हैं। ये सालों भर पानी इसमें रहता है। हालांकि जितने पेनिनसुलर रीजन के नदी जो होते हैं बरसाती होते हैं, लेकिन इसमें कोयना रिवर में शायद पानी रहता है हमेशा, शायद इसको मतलब लाइफ लाइन ऑफ महाराष्ट्र बोलते हैं। मैं पानी से एकदम कंफर्म नहीं हूँ, शायद वो कावेरी नदी की बात मैं कर रहा था। कावेरी नदी में सालों भर पानी रहता है। चलिए, कृष्णा रिवर का ये सब्सिडियरी है कोयना रिवर, सॉरी ट्राइब्यूटरी है कोयना रिवर। और कोयना रिवर को लाइफ लाइन ऑफ महाराष्ट्र भी बोलते हैं और यहीं पे सबसे बड़ा डैम भी बना हुआ है। बीसवां question, Which of these actors did not star in the 1988 comedy Asli Banwabal? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, महेश कोठारे। महेश कोठारे। तो दोस्तों ये रहे आज के बीसों क्वेश्चन और उसके बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही जवाब। यदि आपने पंद्रह स्कोर कर लिया है, आप नेक्स्ट राउंड में मेरे हिसाब से जा सकते हैं। यदि पंद्रह से एक आध कम भी है और आपका वीडियो बहुत ही अच्छा बनता है तो आप तब भी एलिजिबल मेरे ख्याल से, ये मेरी सोच है, ये तो सब कुछ डिसाइड करना है KHC को। तो यदि वीडियो भी साथ में अच्छा बनता है तो आप अगले राउंड में पहुंच सकते हैं। उसके लिए बस वीडियो मैं बनाने ही वाला हूं। आज का वीडियो ऑडिशन ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद शायद कल मैं बना के दे दूं कि अब नेक्स्ट राउंड में क्या होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो लाइक कर देना, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सिर्फ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। सारे अपडेट्स आपको यहाँ पे सही सही डिटेल्स में मिलते हैं। Thank you very much.